हाय गाइस, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस, आज मैं बना रही हूँ नीम पत्ता सीम के साथ, और ये जो है ना फ़िश, रूह फ़िश का हेड से है ना, उसी के साथ ये बंद गोभी। ये बंगाल का बहुत ही एक फ़ेमस खाना है। और देखिए फ़िलहाल फ़िल्टर थोड़ा सा गंदा हुआ था तो फ़िल्टर को अच्छी तरीके से धो लेंगे। और मन थोड़ा सा ख़राब है, उदास है, क्योंकि मतलब वही बेटे के साथ थोड़ा सा मतलब वो हुआ था ना, और बेटे का तबीयत भी ख़राब हो गया तो क्योंकि स्कूल में इतना ठंड पड़ा है और स्वेटर वगैरह सब कुछ खोल के ऐसे ही घूम रहे थे, कुछ भी नहीं था, सिर्फ यूनिफॉर्म था। और इसीलिए मैंने डांटा था कि ये मतलब यूनिफॉर्म मत मतलब पहन के घूम रहे हो, स्वेटर वगैरह क्यों खोले, तो क्योंकि ठंडा लग जाता है ना इस टाइम पे, बहुत ही ज़्यादा ठंड पड़ा है। और वही बात हुआ, रात को उसे उल्टी भी हो रही थी ठंड के वजह से। और फिर सब मतलब टेंशन में आ गए थे कि देखिए घर पे तो कोई नहीं है फ़िलहाल, तो अगर कुछ होता है ना तब परेशानी मतलब एकदम बहुत ही मैं टेंशन में आ गई थी। और इसीलिए मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि अच्छे से रहे। और मेरी मम्मी मुझे बहुत सारी बातें सुना रही है, मम्मी को बहुत जैसे हाँ, अगर कोई अपने पोते को या पोती को कुछ बोलते हैं माँ बाप ना, जो दादी है, जो नानी है, जो नाना नानी, ये सब कुछ डांटते हैं, पता है मुझे, तो डांटते हैं। अगर मैं कुछ गलत बोलूँ तो उसी के लिए अगर उसको अगर आप सपोर्ट करोगे ना तो वो तो मेरी ये और भी बात नहीं सुनेगी। और मैं तो कुछ गलत नहीं बोल रही हूँ कि कुछ गलत बोला इसीलिए मैंने उसको मतलब वो किया, उसको थोड़ा सा उस, उसको थोड़ा सा मतलब उसके ऊपर चिल्लाया था। तो यही बात है। तो मुझे बोल रहा है कि रात को थोड़ा बहुत मम्मी के साथ मतलब कहा सुनी हो गई कि मम्मी बोल रही है कि तुम्हें ये नहीं करना चाहिए, वो नहीं करना चाहिए, तो मुझे उपदेश दे रही थी। तो मैं अगर इसीलिए ना तो कभी-कभी ना पुरानी बातें भी याद आ जाती है कि मेरी मम्मी मुझे तो कभी भी प्यार ही नहीं किया, पता है। आ, कल तो मुझे बहुत कुछ सुना दिया कि खाना जो खा रहे हो किसके खा रहे हो, हस्बैंड तो मर गया तो खाना तो मेरे ही खा रहे हो ना, क्योंकि हमारे मतलब मम्मी के घर मतलब किराएदार है, उन लोगों का किला किराएदार है, मेरा थोड़ी ना है। तो उन उन लोगों का घर है, मेरा थोड़ी ना है। मेरे मेरा तो कुछ नहीं है, मेरे पास तो कुछ नहीं है, ना मेरा घर है ना मेरे हस्बैंड है। हम लोग तो भीख भीख की ज़िंदगी होता है ना, भीख की ज़िंदगी जी रहे हैं। तो अगर कोई भीख देगा तो ज़िंदगी थोड़ा सा मतलब इमोशनल हो रहे हैं ना। तो मम्मी ने कल बहुत कुछ सुना दिया। तो मैं बाहर जाके काम कर सकती हूँ, मुझे कोई परेशानी नहीं है। मैं तो पहले करती थी जब मेरा बेटा छोटा था, छोट मतलब पैदा नहीं हुआ था, और जब छोटा था ना तब भी घर पे बैठे बैठे वो कढ़ाई का काम करती थी। बट फ़िलहाल कढ़ाई का काम नहीं मिलता, लेकिन जब पैदा होने से भी पहले मैंने टेलीकॉलिंग का काम, रिसेप्शनिस्ट का काम किया है।
तो फ़िलहाल मुझे काम मिल जाएगा, मुझे खाने का परेशानी नहीं होगा, लेकिन मेरे बेटे को कौन देखेगा, बेटे को कौन संभालेगा, पढ़ाई उसका उसका खाना पीना और फिर एक जैसे काम, कुछ भी काम हो वो उसको जैसे घर के सामने तो नहीं मिलता, सिटी में मिलता है, सिटी में आना जाना और फिर ना बहुत टाइम चला जाएगा। तो पूरा दिन जैसे आठ से दस घंटा अगर मेरा चला जाएगा तो मेरा बेटा जो होता है ना, जैसे उसको कौन संभालेगा। तो यही बात है कि संभालने वाला भी तो कोई नहीं है। कब हाँ माँ हूँ कभी कभी कुछ होता जाता है तो डांट देती हूँ। कभी कभी उसको समझाने के लिए दो थप्पड़ भी लगा देती हूँ, लेकिन फिर भी माँ ही हूँ ना, उस, उसका केयर ही मतलब कुछ भी हो जाए उसका केयर करना नहीं छोड़ पाती। कभी गुस्सा होती हूँ, फिर फिर जाके उस, उसके बारे में पूछती हूँ कि क्या खाएगा, क्या नहीं करेगा। तो यही बात है माँ का तो यही। लेकिन जो मेरी जो माँ है ना, मुझसे तो प्यार तो बहुत दूर की बात है। जब मैं छोटी थी, मेरे मतलब पहनने का भी कपड़ा नहीं था तो बहुत ही जैसे लात खा खा के बोलते हैं ना, लात खा के खा खा के बड़ी हुई हूँ। तो लोगों की दया होता है ना, जैसे मतलब जन्म जो होता है ना, वही फूटा अगर हो ना, एक तो ज़िंदगी मतलब होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर जब, अगर नहीं आते तो वही अच्छी बात है। तो जब मैं कोख में थी, मुझे मारने की बहुत कोशिश की तो बहुत कोशिश जब की थी ना तो मुझे पैदा ही नहीं होना चाहिए था। तो उस टाइम पे मौत नहीं आया, पता नहीं कब कब मौत लिखा होगा मतलब नसीब में, क्योंकि मौत तो उस टाइम पे मम्मी ने नहीं मतलब मुझे दुनिया दिखाना नहीं चाहती थी, लेकिन फिर भी ज़बरदस्ती अगर कोई घर पे घुस जाता है ना तो उसका तो कदर ही नहीं होता। अगर कोई प्यार से, मोहब्बत से किसी को बुलाए ना, उसका कदर होता है। तो मैं तो ज़बरदस्ती आई हूँ तो मेरा तो कोई कदर ही नहीं है, ना मेरी मेरी कोई इच्छा की कदर है ना कुछ। तो इसीलिए लात खा खा के बड़ी हुई हूँ किसी का, इसका, उसका। तो मामा के घर में जब रहती थी तो मामा के घर में मतलब मेरी मतलब मेरी मामा के जो बेटा बेटी है ना, सब लोग अच्छे अच्छे खाना खाते थे और मैं छोटी चार चार पाँच पाँच छः साल की लड़की तो उस टाइम पे ना खाने का मन बहुत करता था। कुछ जैसे छोटी उम्र में क्या होता है, फ़िलहाल तो मुझे अभी सोना चांदी भी दे दे, मैं खाना, मुझे खाना नहीं है ऐसे लोगों का। लेकिन उस टाइम पे ना बहुत खाने का मन करता था कि वो लोग मिठाई खा रहा है, ये खा रहा है और वो लोग खा रहे हैं, मैं दूर से देख रही हूँ, मुझे देख के ही ना वो लोग खट मतलब बेड के नीचे छुपा रहे हैं। मेरी मामी बोल रही आ गई आ गई, उसको छुपाओ छुपाओ। तो देखिए ऐसे करके मेरी मामा मतलब मामा के घर में रहती थी तो लोगों का लात लात खा खा के बड़ी हुई हूँ, पता है। और फ़िलहाल मेरी माँ जब मतलब मेरी माँ जॉब करती थी, मेरी माँ कमा के ना अपने बहन को साड़ी, अपने भाई भतीजा, अपना मतलब भाभी सबको देते थे, लेकिन पहनने के लिए मेरे, मेरा कपड़ा नहीं था। मुझे मांग मांग के किसी दूसरे से मांग के कहीं पे अगर घूमने जाए ना, घूमने जाने के भी कोई कपड़ा नहीं है, किसी से मांग के पहन के चलना मतलब घूमने जाना है। यही बात है। मेरे पास कपड़ा भी नहीं है, पैर में चप्पल भी नहीं है, आधा चप्पल था, आधा चप्पल नहीं है, तो वही आधा आधा पहन के बाहर जा रही थी तो पिन है ना, लोहे का जो पिन है पैर में घुस गया, तो आधा आधा वाला जैसे कोई भी इंसान आधा चप्पल है और आधा ख़त्म हो गया ऐसे पहन पहन के घिस घिस के तो उसमें ना रास्ते में मोटा वाला पिन होता है ना लोहे का, वो पैर में घुस गया, तो वो बहुत ही मतलब तब से मुझे पता है कि मुझे कौन प्यार करता है और कौन नहीं। तो दिखावे का प्यार तो सब लोग दिखा देगा, जो प्यार होता है ना अंदर का वो दिखता है कि कोई कौन करता है कौन नहीं करता। तो मुझे बोलना नहीं है, माँ है मेरी जैसी भी है, लेकिन कभी-कभी बोलता है ना वही कि मेरी वजह से खा रहे हो, हम लोगों की वजह से खा रहे हो, नहीं तो खाना भी नसीब नहीं होता। कल रात को बोल दिया मुझे कि अगर हम लोग नहीं होते ना तो खाना भी नसीब नहीं होता, तुम्हारा तो किस्मत ही फूटा है। मुझे बोल रहा था कि जो मतलब फूटे वाले किस्मत होते हैं ना, वही मेरा फूटा वाला किस्मत है, जैसे मैंने जन्म ही नहीं, नहीं लिया मतलब। तो यही बात है। तो ज़िंदगी बहुत ही मतलब वो है, मुझे किसी का जैसे भीख में ज़िंदगी गुजारना नहीं, इच्छा नहीं है कि मैं फ़िलहाल जाऊंगी ना मुझे जॉब मिल जाएगी, मुझे बहुत सारा जैसे अगर पहले जहाँ जहाँ काम करती थी वहाँ पे अगर मैं बात करूँगी तो मुझे जॉब मिल जाएगी, ऊपर वाले की उससे ना मुझे खाने का कमी नहीं होगा, क्योंकि मेरा हाथ है पैर है, मैं कमा सकती हूँ। और फ़िलहाल अगर फ्यूचर में ज़रूरत पड़ेगा ना मैं ज़रूर जाऊँगी, क्योंकि मेरा बेटा थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो कमाने मैं जाऊँगी। दिन भर मैं काम करती हूँ, सुबह से लेके घर का काम, खाना, ये वो, हमेशा कोशिश करती हूँ कि मेरी मम्मी को कुछ मतलब ज़्यादा ना काम करना पड़े, थोड़ा बहुत जो हल्का फुल्का काम है या जब भी फुर्सत मिलता है वो लिफाफा वगैरह सब कुछ कर देती हूँ कि जितना मुझे मतलब करना है मैं उस मतलब उससे ज़्यादा जितना मैं खाती हूँ उसके अगर पकड़ेंगे ना उससे ज़्यादा मैं काम करती हूँ। और मम्मी कल बोल रही है कि मेरी वजह से, हम लोगों की वजह से खा खाते हो, तो ऊपर वाला जिसको खिलाता है वही खाते हैं। जैसे जिसके पास बहुत कुछ होता है तो उसके नसीब में खाना भी नहीं होता, तो खिलाने का मालिक तो वही है, ऊपर वाला है, तो कौन किसको खिलाता है गाइस। तो यही बात है, ज़िंदगी बहुत ही मुश्किल है, मतलब जी रही हूँ, पता नहीं मौत मौत का जो होता है ना वेट कर रही हूँ, पता नहीं जब आएगा ना शांति मिल जाएगी हर किसी को।
क्योंकि मुझे मर के भी तो सुकून नहीं मिलेगा ना, क्योंकि मेरा बेटा अकेला हो जाएगा। और मेरी मम्मी कभी मुझसे जैसे अपने बहन को साड़ी वगैरह देना, अपने भाई के बेटे, अपने बहन की बेटी, किसी के शादी में सोना, किसी के बच्चे होने पर उसकी सोने की अंगूठी, हमेशा दूसरे को मतलब अपने बहन, भाई भाई की बेटी, बहन के बेटे, बहन की बेटी मतलब हमेशा अपने मायके अपने मायके, अपना बेटी जो है ना, वो बाहर में जाए, अपना बेटी है ना, वो बाहर में जाए, वो पहने या ना पहने, वो खाए या ना खाए, उसे कुछ मतलब हो या ना हो, उससे कोई वही तो इसीलिए मुझे दो बातें सुना दिया कल। ऐसे ऐसे मतलब गुस्सा मुझे ज़्यादा आता है, लेकिन कभी कभी ना ये पुरानी बातें भी याद आ जाती है कि मेरे पैर में चप्पल भी नहीं था, मेरे पहन मतलब पहनने के लिए अच्छा कपड़ा भी नहीं था। इससे उससे जैसे मतलब मांग के पहनना पड़ता था कि अगर कोई कहीं पे जाएँगे ना घूमने के लिए अच्छा कपड़ा नहीं है, कोई अगर देगा तभी घूमने ले जाएँगे। तो यही यही बात है। तो मैंने अपने मतलब कि वो क्या बोलूँ कि मेरी मम्मी खुद जॉब कर रही है, मेरी मम्मी के पास दो दो चार चार साड़ी है और कमा रही है, अपने बहन को दे रही है, अपने अपने बहन के बेटियों को दे रही है, अपने भाई के बेटे को किसको जीन्स दे रही है, किसको घड़ी दे रही है, किसको ये दे रही है, वो दे रही है, तो देने दो। फिर भी मुझे अगर कोई नहीं पसंद करता, अगर मैं बहुत ही ज़बरदस्ती वाला चीज़ हूँ ना, ज़बरदस्ती घुस के आते हैं ना, वही ज़बरदस्ती वाला चीज़ को तो कोई नहीं पसंद करता, वो तो मतलब नापसंद की चीज़ है ना, नापसंद की चीज़ों को मतलब बहुत ही जैसे बेकार चीज़ है। और बेकार चीज़ जैसे देखिए गाइस, ये बंद गोभी की सब्ज़ी मैंने बना लिया और ये फ़िश ना, फ़िश की जो हेड है इसको अच्छी तरीके से मैंने फ्राई कर लिया तेल में। तो तो कभी भी मतलब यही यही मतलब समझ में आते। अभी भी पूजा होता है, कुछ टाइम पे होता है ना दुर्गा पूजा यहाँ का, तो मतलब मम्मी को हमेशा मतलब दो दो करके साड़ी देती हूँ। हाँ, फिर भी मैं नहीं लेती हूँ, फिर भी मेरी मम्मी बोलती है कि नहीं, मैं एक ज़्यादा मतलब मैं बहुत ज़्यादा खा लेती हूँ, बहुत ज़्यादा ले लेती हूँ, मेरी वजह से मतलब बहुत कुछ जैसे अगर मेरी मौत हो जाए ना तभी अच्छा ही है। तो वही कभी कभी मतलब वही ज़िंदगी बहुत ही बेकार लगती है, लेकिन मौत के बाद भी तो सुकून नहीं मिलेगा क्योंकि मेरा बेटा अकेला हो जाएगा। तो पुरानी बातें यही सब याद आ जाती है कि तकलीफ़ भी होता है। और फिर वही कल रात को ताना मारा था ना, वो ताना बहुत ही दिल को चुभ गया कि उन लोगों की वजह से खा रही हूँ, नहीं तो खा नहीं पाऊँगी, क्योंकि खिलाने वाला तो कोई नहीं है। तो जो खिलाने वाला था वो तो मर गया। अभी फ़िलहाल खुद कमाओ, खुद खाओ, नहीं तो किराया तो उन लोगों का है, घर उन लोगों का है तो खिलाने वाला वो लोग है। हमारा तो कोई औकात ही नहीं है मतलब एक बूंद की भी औकात नहीं है। तो बिना औकात वाले इंसान देखते हैं कितना दिन दुनिया में जीते हैं और पता नहीं फ़िलहाल आगे जाके अगर पॉसिबल हो, अगर बेटा थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो ज़रूर काम करेंगे। काम तो मुझे करने में कोई दिक्कत नहीं है, मैं फ़िलहाल आज भी जा सकती हूँ काम करने में, लेकिन दस घंटा मेरा रास्ते में ही बीत जाएगा। जहाँ पे काम करूँगी तो क्या, कैसे बेटे को कैसे क्या करेंगे? तो गाइस यही बात है। तो गाइस देखिए बेटे का ये प्रोजेक्ट लेके बैठ गई हूँ और ये ना मैंने मुझे बताया नहीं था, दो तीन दिन पहले ही दिया था, लेकिन उसने मुझे बोला नहीं। इसकी वजह से भी मुझे गुस्सा आ गया कि तुरंत बोलना चाहिए तो मैं अपने टाइम से कर दूँगी। और मुझे पता भी नहीं था ये कौन सा वाला एक प्लांट है, इसका, इसके अंदर अगर कुछ घुसता है तो ये बंद हो जाता है। तो ये मुझे एकदम ही मतलब पहले तो थोड़ा सा टफ लगा कि कैसे बनाऊँगी, फिर समझ में आया तो इसको ऐसे करके देखिए मैंने बना लिया। और ये देखिए एक इंसेक्ट भी बना लिया और इंसेक्ट भी अंदर मतलब इसको चिपका देंगे। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिए। सो गाइस यही बात है, तो ज़िंदगी बहुत ही मतलब वो वो हो गई है, बेकार हो गई है। इस ज़िंदगी की कोई भी मतलब वो नहीं है, वजूद नहीं है। तो देखिए इसको चिपका देंगे और कितना बढ़िया लग रहा है। तो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ही ख़त्म करती हूँ, फिर मिलेंगे अगले ब्लॉग में। बाय बाय गाइस, आप सब अच्छे से रहिए।